हेलो फ्रेंड्स, आइए आज हम बात करते हैं मेंटल पीस और मेंटल Happiness की, कि हमारे मन का सुख और हमारी खुशी, ये दोनों चीज़ें हम ज्योतिष की मदद से कैसे बढ़ा सकते हैं। जैसा कि आप सबको पता है, आज की दुनिया में हर व्यक्ति को किसी ना किसी चीज़ की चिंता लगी रहती है। किसी को धन की चिंता है, घर बार की चिंता है, पढ़ाई की चिंता है, शादी की चिंता है, लव अफेयर्स की चिंता है, अपने बच्चों की चिंता है, जॉब की चिंता है, प्रोफेशन में क्या हो रहा है उसकी हमें चिंता है, किसी को बीमारी की चिंता है, कोई फॉरेन जाना चाहता है, अब्रॉड जाना चाहता है, उसकी चिंता है। तो ये सब हमारे मन में जो ख्याल चल रहे होते हैं, जो हमें मानसिक परेशानी देते हैं, हमारा mental peace डिस्टर्ब करते हैं, ये सब चीज़ें हम कुंडली से कैसे देखें और इनके लिए हम क्या उपाय करें ताकि हमारी मानसिक सुख और प्रसन्नता और बढ़ सके। मेरे पास काफ़ी जातक और जातिकाओं की कुंडली आती हैं जिनमें उन्हें मानसिक परेशानी से जूझ रहे होते हैं और ज़्यादातर केस में कोई ना कोई प्रॉब्लम लेकर ही व्यक्ति ज्योतिषी के पास आता है। मगर कोई भी प्रॉब्लम हो, उस प्रॉब्लम से व्यक्ति का मानसिक बैलेंस, mental peace, ये सब डिस्टर्ब ज़रूर होता है। तो ये देखने के लिए हमें कुंडली में चंद्रमा की स्थिति देखनी है। पहले हमने देखना है कि चंद्रमा कौन से भाव के मालिक हैं और कौन से भाव में प्लेस्ड हैं। तो यदि कुंडली के अंदर चंद्रमा 6, 8 और 12 भाव में प्लेस्ड हों कहीं भी, तो यहाँ पर चंद्रमा हमारा mental peace डिस्टर्ब कर सकते हैं। इसके अलावा यदि चंद्रमा की राशि कर्क राशि, जहाँ 4 नंबर लिखा होता है कुंडली में, यदि 4 नंबर छठे, आठवें और 12वें भाव में लिखा हुआ है तो यह भी हमारा mental peace डिस्टर्ब कर सकते हैं। और ये 3 तरह के लगन में होता है, एक कुंभ लगन, दूसरा धनु लगन और तीसरा सिंह लगन, यानी कि 11 नंबर की कुंडली, 9 नंबर की कुंडली और 5 नंबर जिसकी कुंडली में लगन में लिखा हो, इन 3 कुंडली में चंद्रमा देवता की राशि 6, 8 और 12 घर में पाई जाती है। तो आइए अब हम इन तीनों जगह की बात करते हैं कि यहाँ पर यदि चंद्रमा प्लेस्ड हो या उनकी राशि हो तो क्या असर होगा और उसके लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए। यदि चंद्रमा देवता छठे भाव में हो या उनकी राशि 4 नंबर की छठे भाव में हो तो व्यक्ति को हमेशा रोग, ऋण, शत्रु, कोर्ट केस, दुर्घटना, मुकदमा, इन सब चीज़ों की चिंता लगी रहेगी। परंतु हमें यह याद रखना है कि जो छठा भाव होता है वो हमारी नौकरी का या सेवा करने का भाव भी है। तो यदि चंद्रमा आपके छठे भाव में है तो आप जितनी दूसरे लोगों की सेवा करेंगे, जैसे कि किसी पार्टी में गए और लोगों को आप फूड और ड्रिंक्स सर्व कर रहे हैं, और उसी तरह जितना आप अपनी नौकरी में मेहनत करेंगे, जितनी सेवा प्रदान करने की कोशिश करेंगे लोगों को, उतना ही आपका मेंटल पीस और Happiness बढ़ेगा। यदि चंद्रमा आठवें भाव में हो या चंद्रमा की राशि आठवें भाव में हो तो व्यक्ति को हमेशा चिंता रहेगी लंबी बीमारी के बारे में, एक्सीडेंट्स के बारे में, बदनामी, इन सब चीज़ों की व्यक्ति को चिंता लगी रहेगी। ऐसा भी हो सकता है कि उस व्यक्ति को जब दूसरे का सीक्रेट पता चले तो उसको खुशी हो। तो आठवें भाव में यदि चंद्रमा है या उनकी राशि है तो इस केस में यदि मेंटल पीस डिस्टर्ब हो रहा है तो आपको यह ध्यान रखना है कि ये मेंटल पीस अकल्ट स्टडीज़ करने से, ज्योतिष, तंत्र मंत्र, रेकी, टैरो, एंजल कार्ड्स, ये सब करने से, फैक्ट्री प्रोडक्शन करने से या किसी फैक्ट्री में काम करने से, इन सब कार्यों से हमारा मेंटल पीस और Happiness बढ़ने लग जाती है, क्योंकि हमने आठवें घर के अच्छे असर अपना लिए। इसके अलावा यदि व्यक्ति किसी रिसर्च के काम में भी जाता है या किसी चीज़ की जैसे डिस्कवरी करते हैं, जैसे साइंटिस्ट वगैरह होते हैं, तब भी व्यक्ति को मेंटल पीस और Happiness मिलेगा। यदि चंद्रमा या चंद्रमा की कर्क राशि बारहवें भाव में हो तो यहाँ पर बारहवां भाव वीकनेस का भाव है। यहाँ पर आदमी को हमेशा खर्चे की चिंता लगी रहेगी, उसकी सेहत खराब होने का चांस होता है, हॉस्पिटल जाने की चिंता लगी रहेगी, व्यक्ति बहुत अकेलापन महसूस करेगा, उसको रात को नींद नहीं आएगी ठीक से। और यदि ये सब हो रहा है कुंडली में तो हमें समझ जाना चाहिए कि चंद्रमा का बारहवें घर का प्रभाव आ रहा है और इस केस में हमें क्या करना है कि हम हॉस्पिटल से जुड़ा हुआ काम कर लें या फॉरेन कंट्री या अब्रॉड या विदेश से जुड़ा हुआ काम कर लें। और यदि विदेश नहीं जा सकते हैं तो इंडिया में ही किसी मल्टीनेशनल कंपनी से, जो विदेश की कंपनी हो या विदेश से जुड़ी हो, उसमें हम नौकरी कर लें, तो इससे बारहवें घर के प्रभाव कम होने शुरू हो जाते हैं और हमारी रात की नींद अच्छी हो जाती है। इसके अलावा यदि चंद्रमा शुभ प्रभाव में हो तो व्यक्ति किसी ऐसी जगह पर काम कर सकता है जहां उसे अकेला काम करना पड़े, जैसे कि हमने देखा है कि जेल होती है जहां लोगों को बाहर नहीं आने दिया जाता है, या फिर केमिकल लेबोरेटरीज़ या फिज़िक्स लेबोरेटरीज़, इन सब जगहों पे व्यक्ति जब काम करेगा तो उसे सुख और शांति ज़्यादा मिलनी शुरू हो जाएगी। इसके अलावा बारहवां घर हमारी मेडिटेशन और स्पिरिचुअलिटी का है, तो यदि चंद्रमा देवता बारह घर में है या उनकी कर्क राशि बारहवें घर में प्लेस्ड है तो स्पिरिचुअलिटी और मेडिटेशन करने से आपको मन की शांति मिलेगी। इस, इन सब चीज़ों के अलावा चंद्रमा देवता यदि अशुभ ग्रहों के प्रभाव में हो, जैसे कि शनि, राहु अथवा केतु, तब भी वह मेंटल पीस को डिस्टर्ब करता है। मगर चूंकि इस छोटे से वीडियो में उन सब का प्रभाव कवर नहीं किया जा सकता और ये प्रभाव कुंडली से कुंडली में अलग डिफर करते हैं, इसलिए इनका विश्लेषण कुंडली देखने के बाद ही किया जाता है। अब ये तो हो गए चंद्रमा के नेगेटिव प्रभाव। इनके लिए हम उपाय भी कर सकते हैं। उपाय के लिए आप चंद्रमा की वस्तुएं जैसे कि दूध या चावल किसी भी गरीब स्त्री को सोमवार शाम को दान दे सकते हैं। इसके अलावा एक प्रिकॉशन लेनी आपको बहुत ज़रूरी है कि आप कभी भी चंद्रमा देवता की वस्तुएं जैसे पानी, दूध और चावल, इनको वेस्ट मत होने दीजिए। कहीं घर में नलका अगर कहीं बह रहा है तो उसको एकदम से रिपेयर कराइए और दूध और चावल इन सब चीज़ों को जो भी छोटा मोटा हमारे खाने में बचा रहता है इसको कभी भी फेंकिए मत। हमेशा इन चीज़ों को वेस्ट होने से बचाइए। मुझे उम्मीद है इस छोटे से वीडियो में आपको ज्योतिष की मदद से अपना मेंटल पीस, मेंटल happiness कैसे बढ़ानी है ये समझ आ गया होगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं हम, तब तक के लिए धन्यवाद।